हेलो दोस्तों welcome back to Abhinav Partap Singh vlog. Like share subscribe comment ज़रूर करना। गिव अवे के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। तो अभी आप देख सकते हो, मैं हूँ, ये होने वाला है गेहूँ के पार्ट थ्री का पार्ट सेकंड। तो जस्ट अभी मैंने एक वीडियो एंड की है उधर वाले खेत की। ये अपना ट्वेल्व और ये अपने गेहूँ, जिनकी थंबनेल की फ़ोटो भी यहीं से कुछ ऐसी रहेगी। बाकी अभी आपको मैं दिखाता हूँ अपने गेहूँ पे, इन पे भी बैल आ चुकी। जो अब हमारे ये वाले गेहूँ हैं, ये मैंने आपको बताया था चौथाई के हिसाब से बोए हुए हैं, यानी 25 परसेंट है जो इनकी रखवाली कर रहा है, उन्हें काटेगा और जिसने बोए हैं, खाद वगैरह डालना है और और 75 परसेंट है हमारी। ये चीज़ मैं आपको सारी मतलब एकदम डिफाइन करके समझा दूँगा अच्छी तरह, जब इसका फाइनल पार्ट मैं बनाऊँगा। इन गेहूँ पे भी मामला आ चुका, लेकिन इस वक्त बछड़े थोड़े ज़्यादा नुकसान करते हैं तो इसके, इसका ध्यान रखना पड़ता है। एक थोड़ा सा थ्री सिक्सटी चक्कर भी ले लो, ये अपने खेत, वो अपना ईख, ये उनकी सरसों, ये भी लगभग फरवरी के लास्ट में कटनी शुरू हो जानी चाहिए। मार्च के बीच तक तो निकल ही जाएगी सबकी सरसों। और ये इनका ईख जो कि सारा कट चुका है। चलते हैं अभी धीरे धीरे आगे और फटाफट। और उधर का भी बता दूं, इनकी भी सरसों है जो ये भी लगभग फरवरी के लास्ट में कट जाएगी। और रही बात निकलने की, एक हफ्ते बाद निकल जाती है। फटाफट आगे चलते हैं, ऑलरेडी दो मिनट हो चुकी। शायद अब की बार हम ये खाद इन खेतों में गिरवा लें, वो भी एक चीज़ के द्वारा, वो भी चल जाएगा पता, क्योंकि मेरे पेपर एक मार्च को ख़त्म हो जाएंगे तो उसके बाद मैं फ्री हूँ। ये देख सकते हो आप सिस्टम, ये ना बछड़े खा जाते हैं, जैसे आपको ये खाया हुआ सिस्टम दिख रहा है। बछड़े थोड़े नुकसान करते हैं, थोड़ा नहीं काफ़ी अच्छा नुकसान करता है। देखो जैसे ये फिर नए के हिसाब से जाते हैं। बात यह है बीच में घुस घुस के खाते हैं सारे नए, जब भी तो आ रखे हैं यहाँ पे।
वरना अब तक इन पे वो बैल आ जाती। जो शुरू के दिन बोए गए थे, वो सिर्फ़ ये दो कैरे बोए गए थे। लेकिन इन्हें बछड़े थोड़े ज़्यादा खाते हैं। फिर बाद में लगभग पाँच बीघे तो चौथाई वाला सिस्टम है। बाकी छः छः के आसपास है शायद वो, पाँच छः के आसपास और तीन, यानी नौ बीघे के आसपास क्लियरली हमारे पास है। ये तो अभी छोटे ही हैं, ये तो टाइम ले लेंगे। इनके ऊपर लगभग होली के बाद आएगी और एकदम आने के बाद मामला पकना शुरू हो जाता है इनका, यानी गेहूँ को पकने शुरू। दोनों थंबनेल की फ़ोटो तो हो चुकी है वीडियो की। ये गेहूँ के पार्ट थ्री का, और हाँ जो मेन बात है इसकी, दोनों में दो दो पानी आ चुके हैं, दो दो खाद गिर चुके हैं। कुछ समय बाद स्प्रे करा जाएगा, उस स्प्रे की पार्ट फोर आ जाएगी। मैं क्योंकि छोटे छोटे इसलिए बना रहा हूँ, मैंने ऑलरेडी एक बड़े वाला मेरे ख्याल से गेहूँ का नहीं बनाया था यार, सिर्फ़ पता नहीं बनाया था, शायद बनाया था मैंने। ये अपना ईख उधर फटाफट को चार मिनट चौबीस सेकंड होगी, मैं रोकता हूँ वीडियो को। वो सरसों भी पकने वाली मतलब कट, कटने वाली है, पक तो चुकी ऑलरेडी है, शायद उन्होंने काटनी भी ना शुरू कर दी हो। लग तो ऐसे रहा है वे दो बंदे हैं जो, और अपना ये खेत कुछ ऐसा थंबनेल एक थंबनेल लेता वो कम्युनिटी पोस्ट के लिए लेता हूँ ये photo. Like share subscribe comment Abhinav Partap Singh vlog give away के लिए सब्सक्राइब। पार्ट गेहूँ वाले पार्ट थ्री का पार्ट टू वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।